बॉलीवुड इंडस्ट्री में आपने देखा होगा कि फादर्स और डॉटर्स के बीच की बॉन्डिंग बहुत ही स्पेशल है। बात करें महेश भट्ट AliaBhatt की, बात करें अभिषेक आराध्या की, अमिताभ बच्चन श्वेता नंदा बच्चन की, या शाहरुख सुहाना खान की, या फिर रणधीर करीना की, इन सब की बॉन्डिंग सबसे खूबसूरत है। लेकिन इन्हीं बॉलीवुड के स्टार किड और उनके एक्टर फादर्स की तरह एक जोड़ी है जो कि काफी ज्यादा प्रिय है। हम बात कर रहे हैं आप सभी के बीच बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन और उनकी बेटी न्यासा देवगन के बारे में। न्यासा भले ही इंडिया से बाहर फिलहाल सिंगापुर में अपनी मॉम काजोल के साथ रह रही हो, वजह सिर्फ और सिर्फ स्टडी है, ना ना तो मर्जी है और ना ही कोई गिले शिकवे उनके पिता अजय देवगन के साथ है। पिता के साथ दूरी बनाना न्यासा के लिए सबसे टफेस्ट डिसीजन है, लेकिन ये डिसीजन न्यासा नहीं बल्कि काजोल का है कि वो अपनी बेटी की एजुकेशन में कोई कमी नहीं होने देंगी। और पैंडेमिक में इसलिए सिंगापुर में न्यासा के साथ काजोल ने रहने का फैसला लिया, फिर चाहे उसके लिए उन्हें अपने बेटे युग और पति से दूरी क्यों ना बनानी पड़े। काजोल एक बहुत स्ट्रिक्ट मॉम है, लेकिन बिल्कुल अपोजिट है अजय देवगन, बहुत ज्यादा पैम्परिंग। नमस्कार, देख रहे हैं आप NEXT9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। आज दोस्तों आप सभी के बीच मैं आपकी होस्ट तृप्ति ये खास प्रोग्राम लेकर आई हूँ न्यासा देवगन और अजय देवगन की बॉन्डिंग के बारे में कई बातें आप तक पहुंचाने के लिए। न्यासा और अजय की बॉन्डिंग से कोई अनजान नहीं और इस बात को साबित किया न्यासा के बिहेवियर ने। अजय ने एक इंटरव्यू में बताया कि न्यासा कई बार उनकी मॉम की तरह बिहेव करती हैं। न्यासा देवगन से उनकी बॉन्डिंग बहुत खूबसूरत है। आज के ज़माने के किड्स को अगर आप उनके स्टाइल से नहीं जानेंगे तो समझना मुश्किल होगा। अजय ने कहा कि कई चीज़ों के लिए वो अपनी बेटी न्यासा पर डिपेंडेंट हैं, खासकर टेक्नोलॉजी, क्योंकि मोबाइल फ्रेंडली बहुत ज़्यादा है न्यासा और इसलिए फ़ोन्स को लेकर टेक्निकल तरीके से टेक्नोलॉजीज को लेकर न्यासा जो एक्टिव है, इसलिए अजय कई बार उन्हें सही गलत को लेकर न्यासा के पास पहुंचना पड़ता है। न्यासा उन्हें सही और गलत में फ़र्क बताती हैं। एक माँ की तरह न्यासा अजय देवगन के साथ ट्रीट करती हैं। ये था हमारा आज का शो बॉलीवुड टाउन के मशहूर फादर डॉक्टर के बारे में, अजय देवगन और न्यासा देवगन के बारे में। वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का। फिल्म इंडस्ट्री की ऐसी ही तमाम लेटेस्ट खबरों के लिए, देश दुनिया के साथ जुड़े रहने के लिए, एंटरटेनमेंट के साथ बने रहने के लिए देखते रहें आप NEXT9NEWS और इस चैनल को जरूर करें सब्सक्राइब, बेल आइकन को जरूर दबाएं। Bye bye and take care.